Tuni Chidiya और कालू कौआ। गांव में एक छोटा सा परिवार रहता था। उस परिवार की एक नन्ही सी चिड़िया थी जिसका नाम टूनी था। टूनी बहुत ही प्यारी और मस्तीखोर प्रकृति की थी। वह हमेशा खुश रहती थी और अपने छोटे मोटे संगी नन्हे मन्हे परिवार के साथ बड़ी ही खुशी खुशी गुजारती थी। एक दिन टूनी अपने गांव के नदी के किनारे बैठी हुई थी। वह आसमान की ओर उड़ने का सपना देख रही थी। तभी उसने एक अद्भुत दृश्य देखा। एक काला कोयला अपने पंखों की मदद से एक बड़ा सा पत्थर उठाने की कोशिश कर रहा था। टूनी ने कहा, अरे कालू कौआ, यह क्या कर रहे हो? कालू कौआ ने उत्तर दिया, मुझे यहाँ से अपने घर के लिए एक नया आवास ढूंढना है। यह पत्थर मेरे लिए एक उत्तम आवास का निर्माण करने के लिए सहायक होगा। टूनी हैरान हो गई, लेकिन तुम तो उड़ सकते हो, तो फिर तुम्हें पत्थर उठाने की क्यों जरूरत है? कालू कौआ ने हंसते हुए कहा, हाँ, तुम सही कह रही हो, लेकिन मैंने कभी भी अपने पैरों पर खड़ा होकर नहीं उड़ा है। मेरे पंख अब इतने कमजोर हो गए हैं कि मैं उड़ने के लिए सामर्थ्य नहीं रखता। लेकिन मुझे इसे खुद ही करना होगा। मैंने तैयारी की है और मैं इसे कर सकता हूँ। टूनी को कालू कौआ की यह बातें सुनकर बड़ा आश्चर्य हुआ। उसने सोचा, क्या कालू कौआ सही है? क्या वाकई वह इसे कर सकता है? वह टूनी के पास गई और बोली, कालू कौआ, मुझे तुम पर गर्व है। तुमने अपनी मेहनत और साहस दिखाया है। मैं तुम्हें पूरी तरह से समर्थ मानती हूँ। कालू कौआ का चेहरा खुशियों से भर गया। उसने धन्यवाद कहकर टूनी को गले लगा लिया। फिर उसने पत्थर को फिर से उठाने की कोशिश की। टूनी ने उसके साथ सहयोग किया और वे मिलकर पत्थर को उठाने में कामयाब हो गए। फिर वे एक सुंदर सी गुफा बनाने लगे। गुफा बनाने के बाद टूनी और कालू कौआ ने एक दूसरे को देखा और मुस्कुराया। वे दोनों ने समझा कि जीवन में अगर कोई संघर्ष करता है तो उसे निर्मलता की ओर ले जाने में मदद मिलती है। उस दिन से बाद टूनी और कालू कौआ एक दूसरे के अच्छे दोस्त बन गए। वे साथ मिलकर अपने सपनों को पूरा करने के लिए मेहनत करते और खुशहाल जीवन जीते। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें अपने दुखों और संघर्षों का सामना करने का साहस रखना चाहिए। हमें हमेशा सकारात्मक भावना और मेहनत के साथ अपना लक्ष्य प्राप्त करना चाहिए।